नमस्कार, Himachal Exam Hub में आपका स्वागत है। आज दिनांक 5 जनवरी 2023 और आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल जीके के क्वेश्चन। हिमाचल जीके के क्वेश्चन रहेंगे ये Previous Year Paper के क्वेश्चन जो पहले भी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं ये क्वेश्चन, और डिटेल में डिस्कस किए जाएंगे हिमाचल जीके के क्वेश्चन, ताकि जो भी टॉपिक होगा हिमाचल जीके का, इससे जो भी और क्वेश्चन बनते हैं Previous Year Paper के अकॉर्डिंग, वे सारे क्वेश्चन एक साथ डिस्कस किए जा सकें, जिससे आने वाले एग्जाम में ज़रूर आपको हेल्प मिलेगी इस वीडियो से। तो आप डेली इस वीडियो को फॉलो कर कीजिए और आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए। At the rate Himachal exam hub के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा टेलीग्राम ग्रुप का, आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए। तो आइए डिस्कस करते हैं हिमाचल जीके के question. Question number 121, the altitude of Himachal Pradesh is varying from. Himachal Pradesh की ऊंचाई घटती बढ़ती है, तो जो हिमाचल की ऊंचाई है वो 350 मीटर से 7000 मीटर तक है। बी इसका सही आंसर है, 350 मीटर से 7000 मीटर तक। Next question 122, which pass is not located in district Chamba of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के जिला चंबा में कौन सा दर्रा स्थित नहीं है? तो जो चंबा में आपका कुंजुम दर्रा, जो कुंजुम पास है वो स्थित नहीं है, क्योंकि जो कुंजुम दर्रा है वो स्थित है आपका लाहौल स्पीति में। बाकी अगर बात करें सांच दर्रा, चीनी दर्रा और चो, चोबिया, चोबिया दर्रा, ये सारे आपके चंबा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, और जो कुंजुम दर्रा है आपका वो लाहौल स्पीति में स्थित है। Next question 123, at which place the river Beas enters Kangra district. Beas नदी कांगड़ा जिले में किस स्थान पर प्रवेश करती है? तो जो ब्यास नदी है वो जो कांगड़ा के संधोल, संधोल नामक जगह है वहाँ पे प्रवेश करती है ये कांगड़ा जिले में ब्यास नदी। सी इसका सही आंसर है। अगर हम बात करें ब्यास नदी की, तो जो पेपर में ये पूछ लिया जाता है क्वेश्चन कि ब्यास नदी का जो वैदिक नाम है और जो संस्कृत नाम है वो क्या है? तो वैदिक नाम अजिक्रिया है ब्यास नदी का और संस्कृत नाम इसका विपाशा है, और इसका उद्गम स्थान है पीर पंजाल श्रृंखला में रोहतांग दर्रे के समीप ब्यास कुंड से यह निकलती है आपकी ब्यास जो रिवर है। और अगर इसकी सहायक नदियों की बात करें तो पार्वती, उहल, हुरला, सैंज, सुकेती, लूणी, बाणगंगा, विनबा, चक्की, न्यूगल, गज, डहर, मानखड़, ये सारी इसकी सहायक नदियां हैं ब्यास नदी की। और अगर बात करें ब्यास नदी की तो ये हिमाचल प्रदेश में कितनी दूरी तय करती है? तो ये हिमाचल प्रदेश में 256 किलोमीटर की दूरी तय करती है, और बजौरा नामक स्थान पर ये मंडी जिले में प्रवेश करती है आपकी ब्यास नदी। और ये मैंने आपको बता दिया कि ये संधोल में मंडी जिला छोड़कर कांगड़ा में प्रवेश करती है। और जो फिर बाद में ये कांगड़ा के मीरत नामक स्थान पर पंजाब में प्रवेश करती है। तो क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि ये पंजाब में प्रवेश कहाँ से करती है, तो ये पंजाब में प्रवेश करती है कांगड़ा के मीरत नामक स्थान पर, ठीक है, से निकलकर ये पंजाब में प्रवेश करती है। और पंजाब के फिरोजपुर जो जिला है वहाँ एक जगह है हरिका पतना, हरिका पतना नामक एक स्थान है, यहाँ से ये सतलुज नदी में विलीन हो जाती है आपकी ब्यास रिवर। तो ये सारी बातें मैंने आपको एक साथ बता दी जो किसी न किसी एग्जाम में किसी न किसी रूप में पूछ ली जाती है, तो जिससे ये सारी बातें आपकी क्लियर हो गई ब्यास रिवर से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन 124, डीबी बोकरी पिरामिड हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो जो डीबी बोकरी जो पिरामिड है यह हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में स्थित है। 124 का ए सही आंसर होगा। ये जो डीबी, ये डीबी बोकरी जो पिरामिड है ये माउंटेन है कुल्लू में, तो ये बात आपने ध्यान में रखनी है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा अलग सा क्वेश्चन है ये। डीबी बोकरी पिरामिड ये कुल्लू में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन 125, हिमाचल प्रदेश में निम्नलिखित में से किसके द्वारा राहुण पर शासन था? जो जो राहुण पर शासन था ये था राणाओं के द्वारा। सी इसका सही आंसर है 125 का। हिमाचल प्रदेश में राणाओं द्वारा रा, राहुण पर शासन किया गया था। सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 126, हिमाचल प्रदेश में राजनगर कहे जाने वाले महल का नड्डा में किसने निर्माण किया? Who erected the place of Nadda called Rajnagar in Himachal Pradesh? तो यह किया आपका उमेद सिंह ने। 126 का बी सही आंसर है। उमेद जो सिंह है इन्होंने ये नाडा जो महल है इसका निर्माण करवाया। अगर हम बात करें उमेद सिंह की तो क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि उमेद सिंह राजा कहाँ के थे? तो ये चंबा के राजा थे। और क्या हुआ था कि उमेद सिंह ने अपनी पत्नी जो उमेद सिंह ने अपनी मृत्यु के बाद जो इनकी मृत्यु हुई थी तो इसके बाद इन्होंने ये पैगाम छोड़ रखा था कि जो इनकी मृत्यु के बाद रानी के सती न होने का आदेश छोड़ रखा था इन्होंने, उमेद सिंह ने, कि जब इनकी मृत्यु होगी तो इनकी रानी सती नहीं होगी। तो ये आदेश उमेद सिंह के द्वारा छोड़ रखा था। ये क्वेश्चन पेपर में पूछ लिया जाता है। और जो इनकी मृत्यु हुई थी उमेद सिंह की, तो ये इस इनकी मृत्यु हुई कहाँ पे थी? तो इनकी मृत्यु हुई थी आपके ज्वालामुखी में, सतारह सौ चौंसठ में युद्ध के दौरान ज्वालामुखी में मृत्यु हुई थी। तो ये दो तीन बातें आपने ध्यान में रखनी है उमेद सिंह से रिलेटेड। एक तो ये सती वाली बात कि जो इनकी जो वाइफ है ये इन्होंने मना किया था सती होने से, इन्होंने अपनी मृत्यु से पहले ही यह कह दिया था।
Next question 127, the old name of Nalagarh was. Nalagarh का जो पुराना नाम था वो क्या था? तो जो नालागढ़ का पुराना नाम था वो था हिंडूर। 127 का बी सही आंसर है। और भी ओल्ड नेम पूछ लिए जाते हैं, जैसे ये पूछ लिया जाता है कि सुंदरनगर का पुराना नाम क्या था, तो बनेर सुंदरनगर का पुराना नाम था। बैजनाथ का नाम पूछ लिया जाता है कि बैजनाथ का पुराना नाम क्या था, तो बैजनाथ का पुराना नाम किरग्राम था। बिलासपुर का ब्यासपुर था, सराहन का सोनितपुर था, ऊना का जसवान था, नूरपुर का धमेरी था, भरमौर का ब्रह्मापुर था, कांगड़ा का पुराना नाम त्रिगत था, कुल्लू का पुराना नाम कुल्लूत था और किन्नौर का पुराना नाम चीनी था। तो ये सारे नाम अपने ध्यान में रखने हैं जो अक्सर किसी न किसी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। Next question 128, which Mughal emperor conferred the title of Raja on Jagat Singh of Kullu. किस मुगल सम्राट ने कुल्लू के जगत सिंह को राजा की उपाधि से सम्मानित किया था? तो ये सम्मानित किया था औरंगजेब ने। 128 का सी सही आंसर है, औरंगजेब ने कुल्लू के जगत सिंह को राजा की उपाधि से सम्मानित किया था। अगर हम बात की करें जगत सिंह की, तो ये जगत सिंह है वो कुल्लू के, कुल्लू रियासत का सबसे शक्तिशाली राजा था। ये बात आपने ध्यान में रखनी है कि कुल्लू रियासत का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था, तो वो थे आपके जगत सिंह। और कुल्लू के राजा जगत सिंह ने दारा शिकोह के विरुद्ध विद्रोह किया था और सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में दारा शिकोह ने फरमा, जो फरमान दिया था दारा शिकोह, दारा शिकोह ने उसको मानने से इनकार कर दिया था जगत सिंह ने और विद्रोह कर दिया था। और राजा जगत सिंह ने अपनी राजधानी नगर से सुल्तानपुर स्थानांतरित की। ये भी बात आपने ध्यान में रखनी है कि जो राजधानी है ये नगर से सुल्तानपुर किसने स्थानांतरित की, तो ये राजा जगत सिंह ने ही की। और कुल्लू में वैष्णव धर्म का प्रचार जगत सिंह के समय ही हुआ। तो ये बात भी ध्यान में रखनी है कि कुल्लू में जो वैष्णव धर्म है उसका प्रचार किसके द्वारा किया गया, तो उसका प्रचार किया गया आपका जगत सिंह के द्वारा। और जो रघुनाथ जी का मंदिर है इसका निर्माण किसने करवाया, तो इसका निर्माण भी जगत सिंह ने ही करवाया कुल्लू में। Next question 129, who founded the princely state Delat in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के देलथ रियासत की स्थापना किसने की? जो हिमाचल प्रदेश का जो देलथ रियासत थी इसकी स्थापना करी आपकी पृथ्वी सिंह ने। तो इन्होंने प्रीति सिंह लिख दिया है, यहाँ पे पृथ्वी सिंह होना था। 129 का ए सही आंसर है, पृथ्वी सिंह ने स्थापना करी देलात रियासत की। और क्वेश्चन पेपर में ये पूछ लिया जाता है कि जो देलात रियासत है इनका अंतिम राजा कौन था, तो जो देलथ रियासत है इनका अंतिम राजा था प्रताप सिंह। तो ये बात भी आपने ध्यान में रखनी है। Next question 130, in which year doctor Pattabhi Sitaramayya visited Sirmaur. Doctor Pattabhi Sitaramayya ने सिरमौर का दौरा किस वर्ष किया? तो ये किया आपका सिरमौर का दौरा इन्होंने 1945 में। 130 का ए सही आंसर है।
अगर हम बात करें सिरमौर रियासत की, तो क्वेश्चन पेपर में ये पूछ लिया जाता है कि जो सिरमौर रियासत की स्थापना है वो किसके द्वारा की गई, तो जो सिरमौर रियासत की स्थापना है वो की गई राजा रसालू के द्वारा। और इनके अंतिम राजा कौन थे सिरमौर रियासत के, तो इनके अंतिम राजा थे राजेंद्र प्रकाश। और जो स्थापना हुई थी वो कौन से ईयर में हुई थी सिरमौर रियासत की, तो जो इसकी स्थापना हुई थी वो ग्यारह सौ उनतालीस में हुई थी। और राजधानी पूछ ली जाती है सिरमौर रियासत की, तो राजधानी क्या थी, नाहन सिरमौर रियासत की राजधानी थी। तो ये सारी बातें अपने ध्यान में रखनी है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Next question, question number 131, which festival is famous only for vulgarity in Kinnaur district of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के किन्नौर जिले में कौन सा त्यौहार केवल अशिष्टता के लिए प्रसिद्ध है, तो ये प्रसिद्ध है आपका, ऐसे तो आंसर की में इन्होंने तो चांगो सेसुल दे रखा है। वैसे ये बाकी जो त्यौहार हैं ये आपके किन्नौर में नहीं है, जैसे जतरांग, रांग, महानसंग, तो इसके अकॉर्डिंग अगर बात करें तो चांगो सेसुल ही है आपका किन्नौर का त्यौहार। बट जो किन्नौर में जो अश्लीलता वाला, वल्गैरिटी वाला त्यौहार है, उस त्यौहार को छतरैल त्यौहार कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन ही गलत है, इन्होंने सारे ऑप्शन गलत दे रखे हैं, ये भी गलत है। क्योंकि जो छतरैल त्यौहार है वो आप भी इसको देख सकते हो कि जो छतरैल त्यौहार है किन्नौर में, ठीक है, यह त्यौहार चारा गांव में चैत्र माह में मनाया जाता है और यह त्यौहार अपनी अश्लीलता के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका आंसर होना था छतरैल त्यौहार। और अगर हम और भी त्योहारों की बात करें किन्नौर की, तो किन्नौर में जैसे आपका छतरैल एक तो त्यौहार हो गया, एक हो गया फुलैच त्यौहार, ये फूलों का त्यौहार होता है, ठीक है। तोसिम त्यौहार भी आपके किन्नौर में मनाया जाता है। तोसिम त्यौहार, यह त्यौहार अविवाहित पुरुषों द्वारा मनाया जाता है तोसिम त्यौहार। और इस त्यौहार में, तोसिम त्यौहार में ये होता है कि इसमें स्थानीय शराब जो घांती है उसका सेवन किया जाता है तोसिम त्यौहार में, स्थानीय शराब घांती का। और अगर हम विवाह की बात करें कि जो किन्नौर में कौन-कौन से विवाह प्रचलित हैं, तो किन्नौर में जैन टांग जो विवाह है वो प्रचलित है। और एक विवाह और है किन्नौर में, उसको कहते हैं हर। हर जो विवाह है वो हर दूसरे की पत्नी को भगाकर किया गया विवाह है जो किन्नौर में प्रचलित है। तो इसका आपने ध्यान रखना है। जो वल्गैरिटी वाला जो फेमस जो फेस्टिवल है वो है आपका छतरैल फेस्टिवल। चांगो सेसुल भी आपके किन्नौर में मनाया जाता है फेस्टिवल, पर ये वल्गैरिटी वाला नहीं है। तो इसके जो जो ये दे रखे हैं ऑप्शन ये ही गलत है। Question number 132, which tribe of Himachal Pradesh is famous for using wooden utensils? Himachal Pradesh की कौन सी जनजाति लकड़ी के बर्तनों के उपयोग के लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है आपकी गद्दी जनजाति, लकड़ी के बर्तनों के उपयोग के लिए ये प्रसिद्ध है। Next question 133, wheat is known in Kinnaur district of Himachal Pradesh as. गेहूं हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में जाना जाता है, तो ये जाना जाता है आपका जोड़, ओज, थो, ये सभी नाम से जाना जाता है गेहूं आपका किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में। Next question, Baba Balaknath degree college is located at. Baba Balaknath degree महाविद्यालय स्थित है, तो ये स्थित है आपका चकमोह में, जो चकमोह आपका हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, यहाँ पे बाबा बालकनाथ डिग्री महाविद्यालय स्थित है। Next question 135, Virbhadra Singh was born at. Virbhadra Singh का जन्म कहाँ हुआ था? तो जो वीरभद्र सिंह जी का जन्म हुआ था वो हुआ था आपका सराहन में। 135 का डी सही आंसर है। अगर हम बात करें वीरभद्र सिंह की, तो जो इनका जन्म है, इनका जन्म 23 जून 1934 को शिमला के सराहन में हुआ और ये भूसर रियासत के एक सौ एक सौ इकतीसवें उत्तराधिकारी थे और ये 6 बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं वीरभद्र सिंह। तो ये सारी बातें आपने ध्यान में रखनी है वीरभद्र सिंह से रिलेटेड। मशहूर खीर गंगा गर्म पानी का स्रोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? The famous Kheer Ganga hot water spring is located in which district of Himachal Pradesh? तो ये स्थित है आपका डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में खीर गंगा आपका गर्म पानी का स्रोत। 121 का ए सही आंसर होगा। अगर हम बात करें कुल्लू की तो कुल्लू में और कौन-कौन से जो वाटर स्प्रिंग हैं वो स्थित हैं। एक तो हो गया एक ये तो एक तो बात कर ली हमने खीर गंगा गर्म पानी स्रोत, ये कुल्लू में है। इसके अलावा मणिकर्ण आपका वाटर स्प्रिंग ये भी कुल्लू में है, कसोल वाटर स्प्रिंग ये भी कुल्लू में है, और एक है इसमें कलथ वाटर स्प्रिंग, ये भी आपका कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। अगर दर्रे की बात करें कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में कि कुल्लू जो डिस्ट्रिक्ट में इसमें कौन-कौन से दर्रे आते हैं, एक तो रोहतांग दर्रा हो गया, पिन पार्वती दर्रा हो गया, जलोरी दर्रा हो गया, ये सारे कुल्लू में हो आते हैं। अगर हम झीलों की बात करें कुल्लू की, तो कुल्लू में झीलें हैं आपकी सरवालसर झील, मानतलाई झील, भृगु झील, दशहर झील, दयोरी झील, हंसा झील, ये सारे कुल्लू में स्थित हैं झीलें आपकी। तो ये सारी झीलें आपने ध्यान में रखनी है। Next question 122, the Chonto valley is located in which district of Himachal Pradesh? Chonto valley यह हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? अगर हम बात करें चौंतो वैली की, तो यह हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे स्थित है। 122 का डी सही आंसर होगा। अगर हम बात करें बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट की, तो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में चौंटो जो वैली है, इसके अलावा और कौन-कौन सी वैलियाँ हैं?
एक तो हो गई सतलुज जो वैली है वो भी बिलासपुर में है, एक हो गई दावी वैली, ये भी बिलासपुर में स्थित है। सतलुज, दावी वैली और ये जो चौंतो वैली है, ये तीन वैलियाँ बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित हैं, जो अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। आपने ये सारी वैलियाँ ध्यान में रखनी है। Next question 123, in which year the present district of Kangra was created? किस वर्ष में वर्तमान कांगड़ा जिले का निर्माण हुआ? तो जो कांगड़ा जिले का निर्माण हुआ वो 1972 में हुआ। 123 का डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 124, सोरंग तालाब यह हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Sorang lake is located in which district of Himachal Pradesh? जो सोरंग लेक है वो हिमाचल प्रदेश के किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। 124 का ए सही आंसर होगा। अगर हम बात करें जो किन्नौर में, किन्नौर में सोरंग के अलावा और कौन सी लेक है, तो किन्नौर में सोरंग के अलावा एक नाको जो लेक है वो भी स्थित है। तो ये भी बात आपने साथ में ध्यान में रखनी है। सोरंग और नाको लेक ये दोनों किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 125, जलाल यह किसकी एक उपनदी है? Jalal is a tributary of, तो जलाल एक ट्रिब्यूटरी है आपकी यमुना की। 125 का सी सही आंसर होगा। अगर हम बात करें यमुना की कि यमुना से क्या-क्या क्वेश्चन बन के आते हैं पेपर में जीके के, तो इसमें एक तो वैदिक नाम पूछ लिया जाता है यमुना का कि यमुना का वैदिक नाम क्या है, तो इसका वैदिक नाम है आपका कालिंदी। और जो उद्गम हुआ है यमुना न-, जो नदी है इसका, वो कहाँ से हुआ है, तो उत्तराखंड के स्थित गढ़वाल की पहाड़ियों में यमुनोत्री नामक स्थान से यमुना का उद्गम हुआ है। और सहायक नदियां पूछ ली जाती हैं, एक तो आपको पता लग गई कि जलाल इसकी सहायक नदी है यमुना की, एक हो गई टोंस, एक हो गई पब्बर, एक हो गई गिरी, एक हो गई आंध्रा, एक हो गई बाटा। तो ये सारी सहायक नदियां हैं यमुना नदी की। और जो क्वेश्चन ये पेपर में पूछ लिया जाता है कि हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी नदी कौन सी है, तो जो यमुना नदी है ये हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी नदी है। और जो यमुना नदी है ये खद्दर माजरी नामक स्थान पर सिरमौर जिले में प्रवेश करती है। ये भी बात आपने ध्यान में रखनी है कि यह सिरमौर जिले में प्रवेश कहाँ से करती है यमुना नदी, तो यह खद्दर माजरी नामक स्थान पर सिरमौर जिले में प्रवेश करती है यमुना नदी। Next question 126, in which year Jaswan was annexed by Maharaja Ranjit Singh? किस वर्ष में जसवान महाराजा रणसिंह, रणजीत सिंह द्वारा अनुबंध किया गया? तो यह अनुबंध किया गया 1815 में। 126 का बी सही आंसर है। अगर हम बात करें जसवान रियासत की, तो इससे क्वेश्चन ये पूछा जाता है पेपर में कि जो जसवान रियासत है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई, तो इसकी स्थापना की गई पूरब चंद के द्वारा। इसका अंतिम राजा भी पूछ लिया जाता है कि अंतिम राजा कौन था जसवान रियासत का, तो उमेद सिंह इसके अंतिम राजा थे। और स्थापना कब की गई जसवान रियासत की, तो ये भी पेपर में पूछ लिया जाता है। तो 1170 ईस्वी में स्थापना की गई जसवान रियासत की और कैपिटल इसकी राजपुरा है जसवान रियासत की। तो ये सारी बातें आपने ध्यान में रखनी है इससे क्वेश्चन ये सारे पुट होते हैं जसवान रियासत से जो मैंने आपको बता दिए। Next question 127, what was the ancient name of Nurpur? Nurpur का प्राचीन नाम क्या था? तो हमने प्राचीन नाम पीछे भी डिस्कस किए, तो नूरपुर का प्राचीन नाम है आपका धमेरी। 127 का ए सही आंसर है। Next question 128, Nono was a famous wazir in the state of. Nono किस राज्य में एक मशहूर वजीर था? तो जो नोनो वजीर थे वो थे लाहौल स्पीति के। 128 का ए सही आंसर है। क्वेश्चन पेपर में ये पूछ लिया जाता है कि जो स्पीति है इसका मुख्य लाहौल स्पीति है, इसका मुख्यालय स्थित कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय स्थित है आपका काजा में। काजा में लाहौल स्पीति का मुख्यालय स्थित है। Next question 129, who became the first directorate of director of HIPA? HIPA का प्रथम निर्देशक कौन थे? जो हिप्पा थे उसके प्रथम निर्देशक रहे हैं आपके बी के शर्मा। 129 का ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 130, आर्य समुदाय के लोग भारत में निम्न में से किसके निर्माण से पूर्व आए थे? The Aryan tribes came to India before the composition of Rigveda. 130 का सी सही आंसर है, ऋग्वेदा के निर्माण से पूर्व आए थे आपके आर्य भारत में। Next question 131, Sunil Dutt Gautam of Mandi has been a famous. Mandi के सुनील दत्त गौतम एक मशहूर खालिस्तान थे, तो ये थे एक मशहूर मूर्तिकार। 131 का बी सही आंसर होगा। Next question 132, which painting style can not be classified as Himachali? कौन सी चित्रकारी पद्धति को हिमाचली नहीं कहा जा सकता? तो जो इसमें मूर्तिकारी जो चित्रकला है इसको हिमाचल जो चित्रकला हिमाचल की चित्रकला पद्धति नहीं कहा जा सकता। 132 का बी सही आंसर है। बाकी अगर हम बात करें लघु चित्र, लघु चित्र, चित्रकारी, दीवारों की चित्रकारी और मैन्युस्क्रिप्ट चित्रकारी, यह हिमाचल प्रदेश की चित्रकारी है, परंतु मूर्तिकार कारी जो चित्रकारी है यह हिमाचल प्रदेश की पद्धति नहीं है। Next question 133, silver deposit are reported in Kinnaur from. Kinnaur में चांदी के निक्षेप कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो जो किन्नौर में चांदी के निक्षेप प्राप्त हुए हैं वो चारा गांव से हुए हैं। 133 का ए सही आंसर है। Next question 134, in which year Himachal Pradesh cultural academy was setup? तो ये जो इन्होंने जो ऑप्शन दे रखे हैं ये सारे ऑप्शन रॉन्ग है और ये क्वेश्चन भी स्क्रैप कर दिया गया है पेपर में। तो जो वैसे अगर बात करी जाए अगर हिमाचल प्रदेश कल्चर एकेडमी की तो वो 1968 में सेटअप की गई। वैसे ये क्वेश्चन ही स्क्रैप है पेपर में। Question number 135, who was the first European to visit Kullu, visit Kangra in सोलह सिक्सटीन फिफ्टीन ए डी? ईस्वी 1615 में कांगड़ा की मुलाकात लेने वाला प्रथम यूरोपीय कौन था? तो ये थे आपके थॉमस कोरियट, बी इसका सही आंसर है। थॉमस कोरियट फर्स्ट यूरोपियन थे जिन्होंने कांगड़ा विजिट किया था 1615 एडी में। तो ये हमने आज क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हिमाचल जीके से रिलेटेड। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Himachal at the rate Himachal exam hub को। धन्यवाद।